I'm sorry for this boring introduction. क्या करूँ, मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। वैसे ये है मेरे पास एक मिट्टी का ग्लास, और ये इसमें से क्या निकला? हो हाय, चलो छोड़ो जो भी है। तो आज मेरे स्टूडियो में आए हैं दो इतने प्यारे मिट्टी के ग्लास। तो इसका मेकअप शुरू करने से पहले सबसे पहले मैं इसके ऊपर लगाऊंगी ये महंगा सा जेसो। आपको पता है नॉर्मल जो मैं यूज़ करती हूँ वो टू हंड्रेड रुपीज़ का आता है ब्लू बर्ड का, और ये वाला जब मैंने ऑर्डर किया ये पूरे एट हंड्रेड रुपीज़ का मुझे मिला। मैंने ये इसीलिए ऑर्डर किया क्योंकि मुझे लगा था इसकी क्वालिटी तो ज़बरदस्त होगी, लेकिन ये इतना बेकार है, मैं आइंदा के बाद ये कभी नहीं मंगाऊंगी। आप इसकी ट्रांसपेरेंसी चेक करो, इसके एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पाँच छः कोट्स करने पड़ते हैं और उसके बावजूद बैकग्राउंड पे जो चीज़ है वो छुपती नहीं। और ये मैंने पहला कोट किया है फुल थिक और ये अच्छे से ड्राई हो चुका है और अब मैं इसके ऊपर सेकंड कोट करने लगी हूँ। तो जब तक मैं इसके ऊपर जैसो लगा रही हूँ तब तक मैं आपको एक मज़े की बात बताती हूँ। ये ग्लास मैंने लिए हैं अपने घर के बिल्कुल बाहर से। एक आदमी आया था हमारे घर के बाहर, उसके पास मिट्टी के बर्तनों की ढेर सारी वैरायटी थी। तो मैं तो घर से बाहर जाती नहीं, तो घर से किसी ने मुझे वीडियो बना के दिखा दी थी और उसमें से मुझे ये ग्लास पसंद आए थे और दो बाउल्स पसंद आए थे, तो मैंने ये ख़रीद लिए और साथ एक छोटा सा पैकेट लिया, उसमें छोटे छोटे पांच मिट्टी के बर्तन हैं। और जब से मेरे पास ये चीज़ें आई हैं मैं इतनी ज़्यादा एक्साइटेड हो रही थी ना कि बस जल्दी से इसके ऊपर पेंट कर दूँ। तो आज मैं इन ग्लासेस के ऊपर पेंट करने वाली हूँ और अब मैं ज़रा अपने पेंट शेड मिक्स कर रही हूँ ताकि मुझे अच्छी अच्छी डिसेंट सी शेड्स मिल जाए। और this is looking so satisfying. तो पहले ग्लास का आइडिया इतना सिंपल है, मैं इसको सिंपल येलो कलर का पेंट करने वाली हूँ और इसके लिए मैंने पेस्टल येलो और लेमन येलो शेड को अच्छी तरह से मिक्स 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 कर लिया है। और ये रहा मेरा मैजिक ब्रश जिसका मुंह टूटा हुआ है।
Yummy.
Yummy yummy yellow paint को मैं कर रही हूँ ग्लास के ऊपर। हाँ, कितना मज़े का लग रहा है। मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं इस टेढ़े मुंह वाले नरम ब्रश के साथ किसी दिन पेंट करूं, लेकिन ये बेचारा पहले ही टूट गया, तो इसीलिए आज मैंने सोचा मैं टेप लगा के इसी के साथ पेंट करूंगी। और ये इतना भारी लग रहा है, मेरा तो हाथ दुखने लग गया है इसको पकड़ पकड़ के। मिट्टी के बर्तन वैसे ही भारी होते हैं, ऊपर से मैं साइड से पकड़ के पेंट कर रही हूँ और मैं बस जल्दी जल्दी से करती जा रही हूँ ताकि जल्दी से काम खत्म हो जाए। अच्छा जी, अब ये देखो पहला कोट बिल्कुल ड्राई हो चुका है और अब मैं इसके ऊपर दोबारा से येलो पेंट कर रही हूँ ताकि बैकग्राउंड पे जो गंदे मंदे फूल और पत्ते नजर आ रहे हैं वो नजर आने ख़त्म हो जाए। एंड टाडा, थ्री कोट्स करने के बाद इसकी कितनी अच्छी सी फिनिश आई है। और अब मैं इसके अंदर करूँगी ऑरेंज कलर जो कि मैंने खुद बनाया है। तो इस ग्लास का आइडिया काफ़ी सिंपल है और काफ़ी येलो येलो भी है। पहले मैंने इसको अंदर से भी येलो पेंट करना था, लेकिन मैंने कहा चलो अंदर थोड़ा कंट्रास्ट कर देती हूँ, ऑरेंज कर देती हूँ। अब मैं इसके ऊपर एक मासूम से एक्सप्रेशन की ड्राइंग कर रही हूँ और जल्दी से इसके अंदर पेंट कर दूंगी। कोई ज़्यादा डिटेल वर्क नहीं है इसमें, बस सिंपल सी दो ब्राउन आईज और छोटी सी चोंच। ये है मेरा टेढ़े मुंह वाला डिटेलिंग ब्रश और इसके साथ मैं एक लाइन ड्रॉ करूंगी। ओए होए, ब्लश ऑन किसको चाहिए?
मुझे मुझे।
लगा रही हूँ, लगा रही हूँ, इससे तुम्हारा फेस और भी ज़्यादा क्यूट लगेगा।
ला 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 ला।
एंड फाइनली मैदान में आ चुका है मेरा डॉटिंग टूल और इसके साथ मैं चिकी की नन्ही नन्ही चीक्स के ऊपर बनाऊंगी लाइंस। और ये कितनी क्यूट लग रही हैं। आंखों में थोड़े से वाइट डॉट्स ऐड करने के बाद ये है चिकी की फाइनल लुक और ये कितना क्यूट लग रहा है। अब मैं इसके ऊपर जल्दी से वार्निश लगा दूंगी और इसको ड्राई कर लूंगी। ओह, इतनी ज़्यादा वार्निश लग गई। ये रहा मेरा यूनिकॉर्न वाला ब्रश। हाय, मुझे लग रहा है मैंने बहुत ज़्यादा वार्निश लगा दिया है। खैर, अब मैं इसको आराम आराम से पूरे ग्लास पे स्प्रेड कर दूंगी ताकि इसमें बिल्कुल भी स्ट्रोक्स ना आए और इसकी फाइनल लुक बिल्कुल ग्लॉसी आए।
Peekaboo! Yay! My name is Chiki. Chiki, Chiki, Chiki.
तो कैसा लगा आपको ये चिकी वाला glass? Personally I just love it. अगर आपको ये ग्लास सच में प्यारा लगा है तो चैनल को SUBSCRIBE कर देना और वीडियो को एक LIKE कर देना। तो अब जल्दी से मूव करते हैं सेकंड ग्लास के ऊपर। इसको मैंने अच्छी तरह से धो के बिल्कुल साफ कर लिया है और इसके साथ थोड़ी बहुत गड़बड़ होने वाली है। ये है एक छोटा सा टेस्टर, क्योंकि मुझे इसके अंदर करना था छोटा सा अम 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 ये जो मैं कर रही हूँ, मतलब इसको स्क्रैच करना था और मुझे स्क्रैच करने के लिए और कोई चीज़ मिल नहीं रही थी, तो मैंने सोचा चलो इस टेस्टर के साथ ही कर लेती हूँ। और ये काफ़ी अच्छे से हो भी रहा है। मुझे इतना डर लग रहा था कि ये कहीं टूट ना जाए, ये ना अचानक से कड़क की आवाज़ है और ग्लास के सेंटर से दो पीस हो जाए, लेकिन खैर ऐसा कुछ नहीं हुआ और बहुत अच्छे तरीके से मैंने जितना इसको स्क्रैच करना था उतना कर लिया और सारी डस्ट रिमूव कर दी है। ये रही सबकी फेवरेट एयर ड्राई क्ले। ये ख़त्म हो गई थी और मैंने इसके दो पैकेट्स न्यू ऑर्डर किए हैं क्योंकि आप सबको क्ले वर्क देखने का इतना मज़ा आता है, तो इसीलिए मैंने सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए और क्ले ऑर्डर किया है। तो अब मैंने जल्दी से इसको ओपन कर लिया है और नीचे मैंने प्लास्टिक बिछा दिया है और अब मैं इसका एक बड़ा सा चंक उतारूंगी। ओह, this is so soft and ठंडी ठंडी, मेरी तो फेवरेट है ये। तो गेस करो आज मैं इसके साथ क्या बनाने वाली हूँ। पहले तो मैंने क्ले को अच्छी तरह से रोल करके इसकी एक बड़ी सी मोटी सूंडी बना ली है और अब मैं इसको अपनी एक्रेलिक शीट के साथ और रोल करने की कोशिश कर रही हूँ क्योंकि मुझे इसको बिल्कुल फ्लैट करना है। और ये प्लास्टिक शीट फिसलती जा रही है। मैं इतने अरसे के बाद क्ले वर्क कर रही हूँ, पता नहीं मेरे से ना थोड़ा बहुत कंट्रोल नहीं किया जा रहा है इसको। मैंने ढूंढ ली है अपनी पतली वाली एक्रेलिक शीट और इसके साथ मैं दोबारा से इस सूंडी को रोल कर रही हूँ और इसको अब मैं बिल्कुल फ्लैट कर दूंगी। और अब एक तेज़ तरार छुरी के साथ मैं इसके एजेस को कट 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 कर रही हूँ और सूंडी बिल्कुल फ्लैट हो गई। मैं इसको ट्विस्ट करके आपस में अटैच कर रही हूँ और मैं अपनी तरफ से एक बो टाई बनाने की कोशिश कर रही हूँ। बो टाई के एजेस में मैंने मार्कर्स डाल दिए हैं क्योंकि मैं चाहती हूँ कि ये फ्लफ़ी लगे। तो दोस्तों, मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है इसको अच्छा बनाने की, लेकिन ये वैसी नहीं बनी जैसा मैं चाहती थी, इसीलिए मैंने इसको तोड़ने का फैसला किया है।
गंदी बच्ची, मैंने टाइम वेस्ट करवा दिया। और ये देखो, मैंने दोबारा से मेहनत करके इतनी क्यूट सी बो टाई बनाई है और मुझे ये पहली वाली से ना ज़्यादा अच्छी लग रही है। अब मैं आराम से इसके अंदर से मार्कर्स रिमूव कर दूंगी। और मेरे हाथों को उलझन हो ही जा रही है कि बस मैं इसको उठा लूँ। मैंने इसको ड्राई भी नहीं होने दिया, बेचारी को फटाफट से मैंने उठा दिया। और फिर बाद में मेरे मामा ने आकर कहा कि तुम्हारी टाई ठूस हो गई है। खैर मैंने कहा नहीं हुई, मैं इसको ऐसे ही लगाऊंगी। अब मैं शॉपर के अंदर से ये क्ले निकालूंगी जिसे मैंने संभाल के रखा था और इसको मैं लगा दूंगी उन गड्ढों के अंदर जो मैंने ग्लास के अंदर बनाए हैं बड़ी मेहनत करके, और इसको अच्छी तरह से फिल कर दूंगी। ऐसा करने का मकसद सिर्फ ये था कि इसके ऊपर बो टाई अटैच हो सके। अब मैं इसको अच्छी तरह से अम, क्या कर रही हूँ, क्या किया मैंने, जो भी किया मैंने टाई अटैच करने के लिए किया है। थोड़ी बहुत शेप एडजस्टमेंट्स कर रही हूँ और इस दफ़ा मैंने मार्कर्स नहीं डाले, पेंट ब्रशेस डाले हैं क्योंकि ये ईजी है निकलने में। और मेरे से सब्र नहीं हो रहा कि जल्दी से ड्राई हो जाए और मैं इस पर पेंटिंग स्टार्ट कर दूँ बस, इसीलिए मैंने फ़ौरन से इसको ड्राई कर दिया ताकि ये मज़ीद ठुस ना हो जाए। आए हाय, इतने ज़्यादा क्रैक्स, इतना रफ सरफेस, पता नहीं कहाँ गलती हो गई मुझसे। खैर अब मैं इसके ऊपर फटाफट से जैसो लगा रही हूँ, महंगा वाला नकम्मा जैसो, जिसे दस लाख दफ़ा लगाना पड़ता है और फिर भी कोई असर नहीं होता। ग्लास के नीचे मैंने एक रफ कपड़ा रख दिया है जिसके साथ मैं बार बार अपना पेंट ब्रश साफ करती रहती हूँ ताकि मेरी बैकग्राउंड गंदी ना हो जाए। और अब मैं इसके सेंटर में भी जैसो लगाऊंगी। इतना ज़्यादा टाइम वेस्ट करने के बाद ये देखो, इसको मैंने बिल्कुल वाइट कर दिया और नीचे से थोड़ा सा अभी भी मिस हो गया, गंदा। वो इट्स पेंटिंग टाइम। अब मैं इस बो टाई के ऊपर ना रेड कलर का पेंट कर रही हूँ क्योंकि मैंने पहले ही सोचा था यार मुझे वाइट कलर का ग्लास चाहिए और उसके ऊपर मुझे रेड रेड बो टाई चाहिए, और मैंने ये नहीं सोचा था कि इसके ऊपर एक ठूस हुई हुई टाई लगेगी। खैर कोई बात नहीं, प्रैक्टिस करने से सब कुछ आ ही जाता है इंसान को, आहिस्ता आहिस्ता। अब मैं इसके सेंटर में भी अच्छे से रेड पेंट कर रही हूँ और ये देखो मैंने इसके बैकग्राउंड पे अपनी तरफ से डिज़ाइन बनाया। वैसे ये डिज़ाइन मेरे प्लान में शामिल नहीं था, मैंने कुछ और बनाने का सोचा था, लेकिन जब मैंने इसके ऊपर ये लाइंस बनाई मुझे इतनी क्यूट लगी तो मैंने ऐसे ही फैसला कर लिया कि मैं इसको वाइट और ब्लैक स्ट्रिप्स पेंट करूँगी। लेकिन ये मेरा फ़ैसला इतना बुरा निकला, मुझे बाद में बड़ा ही पछतावा हो रहा था कि मैंने ऐसा करने का क्यों सोचा। काश मैं वही कर लेती जो मैंने पहले से सोचा हुआ था। मैं आपको पहले इसीलिए बता रही हूँ ताकि आगे जाके आप बर्बादी देखने के लिए ना अपना माइंड पहले ही रेडी कर लें। और ये देखो कितना गंदा लग रहा है, मुझे तो बिल्कुल नहीं अच्छा लगा। ऊपर से मेरी मामा को जब पसंद ही ना आया तो मेरा और दिल टूट गया। तब मैंने सोचा कि मैं इसके अंदर से ये वाइट लाइंस बिल्कुल गायब कर दूंगी। मैंने बड़ी मेहनत की थी इसके ऊपर। ये आहिस्ता आहिस्ता मेरा कैमरा खिसक रहा ऊपर की तरफ, शायद उसको हंसी आ रही है कि मेरी मेहनत ज़ाया हो गई। खैर ये देखो सिंपल ब्लैक के अंदर अब इसकी थोड़ी बहुत ग्रेस निकल ही आई है और मैंने सोचा कि मैं इस बो टाई के ऊपर छोटे छोटे से वाइट कलर के डॉट्स ऐड कर देती हूँ। पहले ये ग्लास मुझे ऐसे लग रहा था जैसे किसी जेल के मुजरिम के लिए तैयार हुआ है और अब मुझे ऐसे लग रहा है जैसे इसका थीम मिकी माउस वाला हो गया है। लेकिन जो भी है पहले से तो काफ़ी बेटर लग रहा है। And now I am adding some simple drips. इसका टेक्सचर इतना ज़्यादा रफ, इतना गंदा, इतना घटिया लग रहा है, दुख हो रहा है। ऊपर से मेरा इतना ज़्यादा वाइट पेंट इसके ऊपर वेस्ट हुआ है। अब मैं इसके ऊपर जल्दी से वार्निश लगा रही हूँ। टडा, रेडी हो गया मेरा सेकंड ग्लास।
ये डॉट्स कितने क्यूट लग रहे हैं और इसकी फाइनल लुक शुक्र है अच्छी आ गई है। बिल्कुल मतलब क्रैक्स वगैरह नज़र नहीं आ रहे इसके ऊपर, है ना।
और ऐसे भी रख के देखो तो टाई के अंदर स्पेस है। वो तो कैसी लगी आपको मेरी चिक्की और मिक्की की जोड़ी? मुझे तो ये दोनों बहुत ही ज़्यादा प्यारे लगे हैं और अंदर से दोनों सेम हो गए हैं। वैसे आपको इन दोनों में से ज़्यादा प्यारा कौन सा लगा? मुझे तो चिक्की प्यारा लगा, और अगर मिक्की किसी को पसंद नहीं आया तो कोई बात नहीं, इट्स ओके। तो अगर आपको भी ऐसा फजूल कंटेंट देखना पसंद है तो मेरे चैनल Asma Art Studio को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मुझे तो ऐसे काम करने का बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। See you next week, bye.